Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। अगर आपके भी vivo T two Pro five G की फ़ोन में दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में device control का ऑप्शन दिख रहा है, तो आखिर ये device control का ऑप्शन है क्या और इसको हम बंद करना चाहेंगे तो बंद कैसे करेंगे? तो यहाँ पे कहीं हमारा फ़ोन हैक तो नहीं हो चुका है, यह भी हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। कहीं हमारे डिवाइस को कोई और तो कंट्रोल नहीं कर रहा है, सारा डाउट आपका इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। आखिर ये device control का यूज क्या है, अगर ये दिया हुआ है तो हम अगर इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपके सामने लाइव प्रूफ दिखाते हैं, तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। अगर अब आपने फ़ोन को अपडेट कर दिया है तो यहाँ पे कुछ अलग इंटरफेस देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों इसका यूज़ क्या है, यहाँ पे जैसे वाटर बबल है, इसको हम इस तरीके से फुल कर सकते हैं। फूड बाउल है, इस पर क्लिक करके इसको फुल कर सकते हैं। टॉय का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके कैट अट्रैक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर यूज़ कहें तो ये हमारे लिए बिल्कुल भी यूजलेस है, आपके लिए बिल्कुल भी यूजलेस। यह यह इस फीचर का यूज आपका फ़ोन करेगा। device control का जो फीचर दिया हुआ है यह एक सिक्योरिटी फीचर है जो आपके फ़ोन के लिए है। आपका फ़ोन जो है इसको जो है सिक्योरिटी के तौर पर जो यूज़ करेगा। आप इसको बंद भी नहीं कर सकते हो। यहाँ पे पेंसिल का आइकन है, इस पर क्लिक करके आप जो सभी एंड्रॉयड थर्टीन में दोस्तों device control मिलेगा, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यहाँ पे आपको इसको बंद नहीं करना है या बंद भी नहीं कर सकते हो। आप इसको हाइड कर दीजिए, पेंसिल पर क्लिक करके हाइड कर देंगे तो यहाँ पे नहीं दिखेगा, ताकि आप परेशान भी नहीं होंगे और इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।